Hello friends, welcome to my YouTube channel SRK story lover 2। भाई बहन की कहानी PART 05। मयूरी ने ऐसा कहते हुए एक झटका दिया और उसका ऐसा करने से रजत एकदम सकपका गया। पर मयूरी पीछे नहीं हटी। रजत के चेहरे पर पसीने की बूंद थी, वो घबरा गया। अब आगे मयूरी इस मौके की तलाश में थी शायद। उसने रजत को शांत करते हुए कहा, रजत भाई घबराओ नहीं, पर मेरी बात सुनो, तुमने मुझे देख तो लिया है, तो अब तुम्हें इसके बदले में मेरे लिए कुछ करना होगा। रजत, क्या करना होगा दीदी? मयूरी, बताओ क्या कर सकते हो? मयूरी ने अपना फरमान पूछा। रजत बिल्कुल समझ नहीं पा रहा था कि यह उसके साथ क्या करने वाली है। वो अवाक रह गया, पर फिर धीरे से बोला, अरे क्यों दीदी? मयूरी, क्योंकि तुमने मुझे देख लिया है तो अब मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए मैं भी उसका बदला लूंगी अब तो, फिर मुझे बराबर लगेगा, तुम समझ रहे हो ना? रजत घबरा भी रहा था, उसको कुछ समझ नहीं आया। उसने पूछा, पर इससे क्या होगा? मयूरी बोला ना मुझे अच्छा लगेगा। रजत एकदम बेबस महसूस कर रहा था। वो अपनी ही बहन के आगे मजबूर था, पर यह उसके लिए राहत की बात थी, क्योंकि जब दोनों वैसे हो तो ऐसा फील या फिर उतना बुरा नहीं लगता, पर अगर वो इंसान अगर आपकी खुद की बहन हो तो मामला थोड़ा अलग होगा। रजत आग्रह करते हुए, अरे अरे ऐसा मत करो प्लीज। मयूरी, नहीं, अगर तुम भाग गए तो मैं क्या कर पाऊंगी, अभी तुम्हारा पीछा भी नहीं कर सकती इस अवस्था में। रजत हथियार डालते हुए, ठीक है। रजत ने वैसे ही किया जैसा जैसा मयूरी कह रही थी। जल्दी करो, उसे तुम घबराओ नहीं, मैं वादा करती हूँ कि तुम्हें इस बात के लिए कभी भी जीवन में पछतावा नहीं होगा। अब मयूरी का रोना बंद हो चुका था और इसके चेहरे पर शरारती मुस्कान ने अपनी जगह ले ली थी। रजत भी धीरे धीरे सामान्य महसूस कर रहा था। अपनी बहन की इस अवस्था को देखकर एकदम चकित था। ऊपर से मयूरी ने बीच बीच में रजत के मजे भी ले रही थी। रजत को अब शायद इस बात का एहसास हो चुका था कि आगे क्या होने वाला है। उसने बोला, हेलो दीदी, हो गया मैं भी, अब तुम्हें अच्छा लग रहा है? मयूरी, हाँ बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। और तुम्हें? रजत, मेरा क्या, मैं तो वही कर रहा हूँ जो तुम कह रही हो। मयूरी, अच्छा। रजत, ओ नहीं पर। मयूरी, और ये क्या तुम ऐसे घूरे जा रहे हो, इनको खा जाओगे क्या? रजत, नहीं तो मैं नहीं देख रहा। मयूरी ने फिर वही तीर मारने की सोची जो उसने कल रात को अपने बड़े भाई पर मारा था। मयूरी थोड़ा मायूस होते हुए, मतलब ये देखने लायक नहीं है क्या? रजत, अरे नहीं, ये तो कमाल की है। मयूरी, फिर तुमने ये क्यों कहा कि तुम नहीं देख रहे, मतलब मैं तुम्हारे सामने हूँ। रजत, दीदी ऐसी बात नहीं है, ये इतनी आकर्षक है कि इन पर से नजर हटाना मुश्किल है। मेरा तो जी करता है कि। मयूरी खुशी और आश्चर्य से, सच रजत? रजत, हाँ दीदी सच में। मयूरी, और क्या करना चाहते हो? रजत, तुम तो काम की देवी हो दीदी, जैसे वरदान है इस संसार के ऊपर। मयूरी खुश होगी, हालांकि वह इस चीज के लिए पहले से तैयार थी, पर पहले से अनुभवी नहीं थी। उसको भी इसका हर सुख नया नया सा लग रहा था। तो अगर तुम कुछ करना चाहते हो तो रजत यही वक्त है, तुम्हें मेरी अनुमति है।
रजत, सच दीदी? मयूरी, हाँ मेरे प्यारे छोटे भाई। रजत आगे बढ़ा और उसके साथ छेड़छाड़ करने में व्यस्त हो गया। मयूरी आंखें बंद करके इस सुखद पलों का आनंद लेने लगी। रजत के लिए जीवन में यह पहली बार था जब वो किसी के इतने नज़दीक से देख रहा था, और किस्मत की बात भी थी कि वो बड़ी बहन थी। वो कमाल की सुंदरी थी, बल्कि कहा जाए तो कामदेवी थी। मयूरी ने अपना एक पाँव उठाकर रखकर रजत को आने का आमंत्रण दिया। करीब 15 मिनट के बाद दोनों फ्री हुए। मयूरी के लिए यह सुख एकदम नया था। वो पागल हुए जा रही थी, उसको विश्वास नहीं हो रहा था। मयूरी ने अब रजत को बैठने को कहा। लगभग 10 मिनट की इस नायाब क्रिया के बाद जब रजत और मयूरी दोनों फ्री हुए, थोड़ी देर बाद अचानक घर के दरवाजे की घंटी बजी। मयूरी, लगता है मम्मा आ गई। रजत, हाँ शायद। मयूरी, अब? रजत, अब तो बाकी का काम बाद में करना पड़ेगा। मयूरी, ठीक है मेरे राजा, अपनी दीदी को अलविदा कहो और जाकर दरवाज़ा खोलो, मुझे थोड़ा वक्त लगेगा। रजत, ठीक है दीदी। ऐसा कहते हुए रजत बाहर चला गया। बाहर जाते समय उसने अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया था ताकि मयूरी आराम से व्यवस्थित हो सके। मयूरी ने जल्दी जल्दी कपड़े पहने और मुस्कुराती हुई अपने बिस्तर पर लेट गई। बाहर से उसको शीतल, उसकी माँ की रजत से बातचीत की आवाज़ आ रही थी, तो वो समझ गई कि माँ आ गई है। अब वो अपनी आगे की योजना के बारे में सोचने लगी। अब तक उसने अपने दोनों भाइयों को ट्राई कर लिया था और दोनों उसके चंगुल में फंस चुके थे। उसने दोनों को चखा दिया था। अब वो ये सोच रही थी कि आगे किससे शुरुआत करूं अपने द्वार खुलवाने की। फिर उसको ख्याल आया कि क्यों ना दोनों से एक साथ ही मजा लिया जाए, पर यह कठिन काम था क्योंकि दो बड़े कारण थे। एक तो यह कि दोनों सगे भाई थे और दोनों को एक दूसरे के साथ मयूरी के संबंधों के बारे में पता नहीं था। दूसरा यह कि दोनों की कुछ महीनों से आपस में बनती नहीं थी। फिर मयूरी ने निश्चय किया कि यही सही मौका है दोनों भाइयों को मिलाने का। इसी बहाने दोनों में सुलह भी हो जाएगी और उसको मौका भी मिल जाएगा। अब वो अपने आगे की योजना पर काम करने लगी। कहानी जारी रहेगी, अगले पार्ट में आपको आगे की कहानी पता चलेगी। वैसे कैसी लग रही है कहानी? और दोस्तों एक बार बताना चाहती थी कि ये कहानी मैं YouTube के लिए बनाती हूँ, तो मुझे थोड़ा सोच कर बनानी होती है, तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि अगर आपको भरपूर मज़े वाली कहानी चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताओ। मैं इंस्टाग्राम या फिर कोई एप्लीकेशन पे ऑडियो या वीडियो लेकर आऊँगी और आपके लिए ज़रूर बनाऊँगी, क्योंकि YouTube पे ज़्यादा खुलकर STORY नहीं बना सकती। आप कमेंट करें कि इस प्रकार की और कहानी चाहिए तो मैं आपके लिए ज़रूर कहानियाँ लेकर आऊँगी। ये कमेंट के ऊपर है, अगर कमेंट ज़्यादा आए तो मैं आपके लिए STORY लेकर आऊँगी, नहीं तो फिर नहीं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इंस्टाग्राम और एप्लीकेशन के लिए आप मुझे कमेंट करें, तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें खुली कहानियों के लिए। ओके, अभी तो मैं चलती हूँ, पर जल्द ही हाजिर होंगी मैं अपने अगले पार्ट के साथ। तब तक आप मेरी सभी कहानियों का मज़ा उठाइए। जिसने अभी तक मेरी पुरानी कहानी नहीं सुनी है वो उसे सुने, और जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और सब में फैला दें। और मुझे हमेशा की तरह प्यारे प्यारे कमेंट करते रहें।
आप मुझसे इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप पर जुड़ सकते हैं। चलिए दोस्तों, अभी तो मैं चलती हूँ, कल फिर हाजिर होंगी। तब तक के लिए बाय। आप मेरा इंतज़ार करिएगा, मैं अगले पार्ट के साथ जल्द ही हाजिर होंगी। और आप मुझे कमेंट करिए, और हाँ, जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक करिएगा और सब जगह फैला दीजिएगा ताकि मुझे और प्रोत्साहन मिले। मैं फिर हाजिर होंगी अपने अगले पार्ट के साथ। Bye bye friends.